जेरा बेठी जो सुचनी मन में हिम्मत आई उत्साफिर से जग जाई जाई मायूसी की तकलिफ के पीछे कोई वज़ा होती है कई बार कोई कारण होता है कभी कोई सामाजिक तकलिफ, कोई जिस्मानिक तकलिफ, शारिरिक तकलिफ या कोई आर्थिक तकलिफ, और कई बार कोई वज़ा न होते हुए भी इंसान को मायूसी की तकलिफ हो सकती है हमें मायूसी के लक्षणों को पहचानना चाहिए और खुद में या अपने करीबी लोगों में अगर ये लक्षण मिलें तो हिम्मत करके इलाज के लिए आगे बढ़ना चाहिए ये हुए मायूसी की तकलिफ जिसमें खयाल नेगेटिव और नकारत्मक हो जाते हैं आईए अब हम एक ऐसी तकलिफ को देखें जिसमें हमारे खयालों पर हमारा कंट्रोल नहीं रहता और न चाहते हुए खयाल बार-बार हमें सताते हैं जो हमें पसंद नहीं हैं जो हम जानते हैं ये फिजूल हैं ये फाल्तू हैं व्यर्थ हैं मगर वोही खयाल हमें दोराते हैं और हमें कंट्रोल करते हैं आईए देखें obsessive compulsive disorder को कि अधारयं जार्यापयक है आईए चिर्लणालेशिया जार्य कि लुझे कारशची से रड़ मत रड़ मत गळेतर हम जार्याण थे यार्या disturbus कर् collecting चिज़ वरेस्ट अच्ट्यटेस टमकोोई से.-ौस महीं संप सु अपोसित वे लादिद उसन अच्टेफिक पेस्टेशिच इसलेक स्वुं पितव हैसरיה उन्यकर नाईवंच को अपेस्टेट को स्फुंफित बई हैसा है they will find it difficult to sustain their attention for longer periods of time so the teachers need to make a few changes in the way they instruct the students it is very important that in schools teachers